अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम dr shafiq cheema है। आज मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टडी के बारे में बताऊंगा। एक रिसेंटली स्टडी हुई है जिसमें उन्होंने देखा है कि जो 5 टू 10 मिलीमीटर की distal ureteric stone है उसको medical therapy versus medicine like tamsulosin versus sexual intercourse, किससे उसको निकलने का, स्पॉन्टेनियसली निकलने का या एक्सपल्शन का चांस बढ़ता है। तो बड़ी इंटरेस्टिंग स्टडी है। उन्होंने 56 पेशेंट लिए, उनको दो ग्रुप्स में डिवाइड किया। एक ग्रुप को, लेकिन इसमें याद रखना है कि एक तो यूरिटर जो पेशाब की नाली है, इधर आपके किडनीज़ हैं, फिर उसके बाद पेशाब की नाली है जो मसाने में खुलती है। तो जो पेशाब की नाली का निचला हिस्सा है जिसको आप लोअर हाफ ऑफ यूरिटर कह लें, वहाँ पे अगर पत्थरी फंसी हुई है और उसका साइज़ जो है ना 5 से 10 मिलीमीटर का है और वो अल्ट्रासाउंड या सीटी पे डायग्नोज्ड है कि ये छोटे साइज़ की पत्थरी है और नीचे तक आई हुई है, अब इसको ये खुद ब खुद भी निकल सकती है, कुछ मेडिसिन से निकल सकती है, and then they also check with sexual intercourse. तो एक ग्रुप को 56 टोटल इन्होंने पेशेंट, ये सारे मेल पेशेंट हैं, सारे मर्द हैं, सारे मर्द थे, शादीशुदा थे, distal ureteric stone थी। एक ग्रुप को उन्होंने ये कहा कि सारी जो मेडिसिन देनी है ना, पेन की मेडिसिन, पानी ज़्यादा पीना, सारी डाइटरी रिस्ट्रिक्शन, और साथ टेमसुलोसिन भी एक अल्फ़ा ब्लॉकर है, फ्लो मैक्स या मैक्स फ्लो के नाम से मिलता है, वो भी दी। और दूसरे ग्रुप को भी ये सारा कुछ दिया, लेकिन साथ उनको एडवाइस किया कि वो since they are married so they could have sexual intercourse 3 to 4 times in a week, एक हफ्ते में 3 से 4 दफ़ा वो अपने इज़दवाजी ताल्लुकात मेंटेन करें। तो उसके बाद फिर देखा कि 2 हफ्ते बाद क्या होता है। तो जिस ग्रुप को तो सिर्फ मेडिसिन दी थी, उनको sexual intercourse रिकमेंड नहीं किया था, उनमें स्टोन जो पैसेज स्पॉन्टेनियसली पैस हुई उसका चांस जो है ना, जो उसका वो था रेट था वो 50% था, जबकि इस ग्रुप में the one with the sexual intercourse 82% था। और फिर 4 हफ्ते बाद उन्होंने देखा कि 4 हफ्ते बाद क्या सिचुएशन है। तो इस ग्रुप में जिसमें sexual intercourse जो नहीं कर रहे थे उनमें रेट वाज स्टिल लो, 50 से 60%, और दूसरे ग्रुप में it went as high as 89%, 90%, जिससे उन्होंने ये कंक्लूड किया है कि जो distal ureteric stone है और 5 से 10 मिलीमीटर साइज़ की हैं और मेल में हैं, मेन में हैं, मर्दों में हैं, मैरिड कपल हैं, if they perform sexual intercourse 3 to 4 times with their wife in every week, the chances of passage of stone, पत्थरी के खुद ब खुद निकलने के चांसेस सिग्निफिकेंटली बढ़ जाते हैं as compare to other group. तो ये थोड़ी इंटरेस्टिंग स्टडी थी। I thought I would give you some information about this, क्योंकि ये भी एक रिसर्च है, स्टडी है। तो जो distal ureteric 5 से 10 मिलीमीटर की स्टोन है उसमें uh, ये ट्राई किया जा सकता है and it hopefully would help. Thank you.